Hello everyone, welcome back to ssc mathon SSC CGL Tier 2 2010 का क्वेश्चन है ये। If a square equals to two then a plus one is equals to, अगर a square equals to two दिया हुआ है तो ए प्लस वन क्या लिख सकते हैं सर? ए प्लस वन को लिख सकते हैं रूट टू प्लस वन। अब a plus one equals to root two plus one कहाँ पे है? अच्छा, रूट टू प्लस वन को क्या कोई वैल्यू है ऐसा कि कोई भी कंपेयर करे या फिर कौन किसी भी वैल्यू में कंपेयर करे फिर उसको चेक करे कि ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अच्छा सर कैसे होगा देख लेते हैं। सर ए माइनस वन नहीं होगा, a plus one equals to a minus one के वैल्यू क्या है सर? ए माइनस वन के root two minus one, root two plus one equals to root two minus one नहीं होगा, ये कट कट गया। तो two by a minus one मतलब रूट टू माइनस वन, क्या इसका वैल्यू होगा sir? Two into root two plus one आ जाएगा सर, तो ये भी नहीं हो रहा है सर। ये चेक कर लेते हैं तीसरे वाले, तीसरे वाले ए प्लस वन मतलब root two plus one divided by three into three sorry three minus two into root two plus one, देख लेते हैं क्या होता है sir. Root two plus one, root two plus one divided by three minus, कुछ भी डिवाइड करो रूट टू प्लस वन से तो वो छोटा ही होगा, तो ये भी नहीं होगा, ठीक है, तो ये भी कट गया, तो ऑप्शन नंबर फोर पड़ा हुआ है। अब चेक कर लेते हैं फोर वाला ठीक है कि नहीं है। तो सर चेक करते हैं, root two minus one divided by three minus two into root two, ठीक है। अच्छा वहाँ पे थोड़ा सा गलत कर दिए थे, ए प्लस वन के वैल्यू ये कटते हैं पहले, देखते हैं एक बार। ए प्लस वन कितना sir? Root two plus one by three minus two root two, तो टू रूट टू ये किस कुछ भी हो वैल्यू, कुछ भी एक वैल्यू है तो वो रूट टू प्लस वन से तो बड़ी छोटी होगी, ठीक है, तो इसीलिए ये कट गया था, ये कट गया था इसीलिए। तो three minus two root two ऊपर नीचे गुना करते हैं तो two minus one into three plus two root two से गुना करते हैं तो three plus two root two ऊपर नीचे गुना करेंगे तो नीचे नौ नौ माइनस आठ आएगा तो वन आ जा रहा है, ठीक है। तो ऊपर कितना हो रहा है सर? ऊपर हो रहा है three root two plus two two ज़र four minus three minus two root two, तो यहाँ से four three one minus plus root two, root two plus one आ जा रही है, root two plus one. Okay sir, क्या यही वैल्यू था ए प्लस वन का? हाँ सर यही वैल्यू था, option number four is the correct answer. ये थोड़ा सा लेंदी हो गया क्योंकि ये चेक करना पड़ रहा था। Okay thank you, bye bye, stay tuned for the next class.